OnePlus का ये जो पावर बैंक है पूरी तरह से रीडिजाइन और रीब्रांडेड है। हेलो गाइस, मेरा नाम है अरुण, आप देख रहे हैं Online Chashka और आज मेरे पास है OnePlus का recently launched OnePlus ten thousand M A H capacity का पावर बैंक। आज इस वीडियो में करेंगे इसको अनबॉक्स, बात करेंगे इसके कुछ फीचर्स की, स्पेसिफिकेशंस की और वीडियो के लास्ट में मिलेगा मेरा ओपिनियन। Because मैं पिछले कई दिनों से इसको इस्तेमाल भी कर रहा हूं तो शायद आपको अच्छे से बता पाऊंगा जिस प्राइस में आपको ये पावर बैंक मिलता है आपके लिए ये एक value for money power bank रहेगा या फिर नहीं।
तो इस OnePlus power bank ten thousand M A H capacity के साथ में आता है कुछ इस तरह के बॉक्स में, रेड एंड व्हाइट के कॉम्बिनेशन में और काफी स्लीक एंड सिंपल सी पैकेजिंग है। पीछे की तरफ कुछ डिटेल्स दिए हुए हैं, कुछ स्पेसिफिकेशंस वगैरह दिए हुए हैं, मैन्युफैक्चर्ड बाय इंपोर्टेड बाय डिटेल्स दिए हुए हैं, कंट्री ऑफ ओरिजिन है चाइना, मतलब कि मेड इन चाइना प्रोडक्ट है, और चार्जिंग इनपुट और पावर आउटपुट के डिटेल्स भी यहाँ पर दिए हुए हैं। लेकिन इन सब की बात तो आगे वीडियो में करने ही वाले हैं, तो फटाफट से कर लेते हैं इसको अनबॉक्स। अनबॉक्स करते ही सबसे पहले यहाँ पर रखा हुआ मिल जाता है मेन पावर बैंक कुछ इस तरीके से। लेकिन पावर बैंक को अभी के लिए रखते हैं थोड़ी देर के लिए और साइड में, देखते हैं बॉक्स के अंदर से और क्या मिलता है। तो नेक्स्ट यहाँ पर मिलता है OnePlus का red cable club card, next एक यूजर गाइड जहाँ पर कि बेसिक इन्फॉर्मेशन दी हुई है, साथ में सेफ्टी इन्फॉर्मेशन वगैरह। और नेक्स्ट मिल जाती है ये two in one U S B A to micro U S B and type C cable. और अब वापस आ जाते हैं अपने मेन पावर बैंक पर। और ये जो पावर बैंक है यहाँ पर है मेरे पास ब्लैक कलर में, इसके अलावा एक ग्रीन कलर ऑप्शन भी अवेलेबल है जो कि एक प्लेन एंड सिंपल स्मूथ सी फिनिश के साथ में आता है। लेकिन ये ब्लैक वाला जो है कार्बन फाइबर फिनिश के साथ में आता है। नेवर सेटल दोनों ही पावर बैंक के ऊपर काफी बड़ा बड़ा दिया हुआ है, जो है OnePlus की टैगलाइन। और ये जो कार्बन फाइबर फिनिश है इसको आप टच करके फील कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर स्क्रैचेस वगैरह और फिंगरप्रिंट वगैरह भी बहुत जल्दी से नहीं दिखने वाले। OnePlus का लोगो पावर बैंक के पीछे की तरफ दिया हुआ है, साथ में यहाँ पर डिटेल्ड स्पेसिफिकेशंस वगैरह दिए हुए हैं। और पावर बैंक के साइड में जाएंगे तो एक स्ट्रिप दिया हुआ है, मैट ब्लैक कलर में एक बटन दिया हुआ है जिसको प्रेस करके पता चल जाता है बैटरी कैपेसिटी का लेवल कितना है पावर बैंक के अंदर। चार नोटिफिकेशन एल ई डी है, अभी के लिए एक पॉइंट है, मतलब कि वन फोर्थ चार्ज है पावर बैंक। और दो बार प्रेस करेंगे तो लो पावरिंग मोड में चला जाता है पावर बैंक, जिसके जरिए ईयरबड्स वगैरह, स्मार्ट वॉचेस वगैरह को आप चार्ज कर सकते हैं लो करंट के जरिए। और फिर वापस से नॉर्मल मोड में आने के लिए सिंपली एक बार प्रेस कर देना है इस बटन को। और ओवरऑल पावर बैंक की बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन की बात करें तो प्लास्टिक का बना हुआ है, दो सौ पच्चीस ग्राम इसका वेट है, मतलब कि काफी ज्यादा लाइट वेट है। थ्री डी कर्व डिजाइन में आता है पावर बैंक, तो हाथ में जब पकड़ते हैं काफी अच्छे से ग्रिप मिल जाती है। इसके अलावा काफी कॉम्पैक्ट भी है पावर बैंक। अगर मैं इसको कंपेयर करूं अपने OnePlus eighty से तो साइज में ओवरऑल देखें तो छोटा है, लेकिन जो थिकनेस है वो थोड़ी सी ज्यादा है स्मार्टफोन के कंपेरिजन में। लेकिन दस हज़ार एम एच कैपेसिटी है और पावर बैंक है तो स्मार्टफोन जितना पतला तो नहीं हो सकता। नेक्स्ट यहाँ पर इनपुट आउटपुट पोर्ट्स की बात करें तो यहाँ पर तीन आपको पोर्ट्स मिलते हैं इस पावर बैंक के अंदर। दो full size U S B output port है, इसके अलावा एक type C U S B input and output port यहाँ पर दिया गया है, मतलब कि टाइप सी पोर्ट के जरिए पावर बैंक को भी चार्ज कर सकते हैं। इसके अलावा पावर बैंक के थ्रू आउटपुट भी मिल जाता है इस पोर्ट के जरिए। जैसे कि अभी के लिए OnePlus eighty के साथ सी टू सी वाला चार्जिंग केबल देखने को मिलता है तो उसको यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। पिक्सल डिवाइसेस के साथ भी आपको सी टू सी केबल मिलता था और अभी के लिए जो लेटेस्ट आईफोन्स हैं उनके साथ भी सी टू लाइटनिंग केबल देखने को मिलता है, तो इस पोर्ट के जरिए आप आईफोन्स वगैरह को भी चार्ज कर सकते हैं। और बाकी जो दो फुल साइज यूएसबी पोर्ट हैं इनके जरिए आप कोई सा भी केबल या फिर जो साथ में मिल रहा है उसका इस्तेमाल करके अपने स्मार्टफोन्स को चार्ज कर सकते हैं। और पावर बैंक को भी आप अठारह वोल्ट के फास्ट चार्जर के जरिए फास्ट चार्ज कर सकते हैं। Zero to hundred percent charge होने में पावर बैंक को करीब चार घंटे के आसपास लग सकते हैं। और पावर बैंक को चार्ज करते करते आप अगर चाहें तो यूएसबी आउटपुट पोर्ट के जरिए अपने फ़ोन को भी चार्ज कर सकते हैं। तो टू वे फास्ट चार्जिंग जैसा सपोर्ट आपको मिल जाता है पावर बैंक के अंदर। और पावर बैंक के तीनों ही पोर्ट्स में से अगर आप किसी भी सिंगल पोर्ट का इस्तेमाल करेंगे चार्ज करने के लिए अपने स्मार्टफोन को, तभी आपको अठारह वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का पावर आउटपुट मिलेगा। और अगर आप दो डिवाइसेस को मतलब कि दो स्मार्टफोन्स को एक साथ चार्ज करेंगे तो मैक्सिमम जो पावर आउटपुट मिलता है पावर बैंक से वो है पंद्रह वोल्ट का। सो ये चीज एक ध्यान में रखने वाली है।
और हाँ, OnePlus का पावर बैंक ज़रूर है, लेकिन आप किसी भी OnePlus के स्मार्टफोन को इस पावर बैंक के जरिए फास्ट चार्ज नहीं कर सकते हैं। मतलब कि डैश चार्ज या फिर वॉप चार्ज का सपोर्ट नहीं है पावर बैंक के अंदर। Because OnePlus के स्मार्टफोन्स जो डैश चार्जिंग सपोर्ट करते थे वो थी ट्वेंटी what की, वॉप चार्जिंग है थर्टी what की, और अभी के लिए OnePlus eighty के अंदर है सिक्सटी फाइव what की। और ये जो पावर बैंक सपोर्ट करता है मैक्सिमम एटीन what. और इसके अलावा Realme की डार्ट चार्ज और Oppo की जो वूक चार्जिंग है उसको भी ये पावर बैंक सपोर्ट नहीं करता है। तो बस सीधा सीधा ये समझ लीजिए, जितने भी स्मार्टफोन्स हैं सैमसंग, Xiaomi या फिर Realme की तरफ से आते हैं जिनके अंदर अठारह वोल्ट की फास्ट चार्जिंग मिलती है, तो उनको आप इस पावर बैंक के जरिए फास्ट चार्ज कर सकते हैं। OnePlus के स्मार्टफोन के लिए अगर आपको चाहिए तो इसको बिल्कुल भी मत कंसीडर कीजिएगा। Realme का डार्ट चार्ज पावर बैंक आता है जो कि थर्टी what के पावर आउटपुट के साथ में आता है, उसके लिए आप जा सकते हैं। उसके जरिए आप मैक्सिमम थर्टी what की जो OnePlus की वॉप चार्जिंग है OnePlus eight series तक में जो मिलती थी एट प्रो के अंदर, एट्टी के अंदर सिक्सटी फाइव what है, तो वो सपोर्ट उससे भी नहीं करेगा, लेकिन एट प्रो तक आप उसके जरिए चार्ज कर सकते हैं जो चार्जर के थ्रू मिलती है सेम स्पीड पर। और उस पावर बैंक का मैंने रिव्यू किया हुआ है, अगर आपको देखना है तो इधर आई बटन में मिल जाएगा, जाकर देख सकते हैं। बाकी जो पावर बैंक की कैपेसिटी है वो है टेन थाउजेंड एम ए एच और रेटेड कैपेसिटी है सिक्स थाउजेंड एम ए एच। तो अगर आपके फ़ोन की बैटरी है चार हज़ार या फिर साढ़े चार हज़ार एम ए एच, एग्जाम्पल के तौर पर OnePlus eighty के अंदर है चार हज़ार पाँच सौ एम ए एच, तो इस पावर बैंक के जरिए एक से थोड़ा सा ज़्यादा बार फुल चार्ज कर सकते हैं। और अगर आपके पास कोई भी आईफोन इलेवन वगैरह है तो करीब करीब दो बार के आसपास इस पावर बैंक के जरिए फुल चार्ज कर पाएंगे। सो, ये चीज़ एक ध्यान में रखने वाली है। बाकी ओवरऑल अब मैं बात करूं ये एक value for money power bank है कि नहीं, तो इसका जो रेगुलर प्राइस है वो है तेरह सौ रुपये, और इस प्राइस के हिसाब से ये जो पावर बैंक है मुझे ओवर प्राइस लगता है। अभी के लिए कुछ लिमिटेड टाइम के लिए प्राइस ड्रॉप किया है शायद, तो ग्यारह सौ रुपये का मिल रहा है। इस प्राइस के हिसाब से थोड़ा बहुत कंसीडर कर सकते हैं। लेकिन एक चीज और यहाँ पर मैं बताना चाहूंगा, OnePlus का ये जो पावर बैंक है पूरी तरह से रीडिजाइन और रीब्रांडेड है, same to same Oppo power bank की तरह, जो कि ऑलरेडी मार्केट में अवेलेबल था। Flipkart के ऊपर से नौ सौ रुपये का मिल रहा है, तो ग्यारह सौ रुपये का इसको क्यों खरीदना है।
सो आप उस वाले पावर बैंक के लिए जा सकते हैं। ऑलमोस्ट स्पेसिफिकेशंस वगैरह भी सेम ही है, तो नौ सौ रुपये में वो एक बढ़िया पावर बैंक रहेगा। और अगर Oppo भी नहीं लेना है तो Xiaomi या फिर Realme का पावर बैंक भी आप ले सकते हैं, वो भी आपको नौ सौ रुपये से कम के प्राइस में मिल जाएगा, ऑलमोस्ट सेम स्पेक्स के साथ में। सो ओवरऑल मुझे ये जो पावर बैंक है एक value for money power bank नहीं लगता है। तेरह सौ रुपये के प्राइस में सौ दो सौ रुपये और डालेंगे तो Xiaomi का ही आपको बीस हज़ार एम एच का पावर बैंक मिल जाएगा, जो कि काफ़ी बेटर रहेगा इसके कंपैरिजन में। बाकी इसके अलावा भी मेरे जो कुछ टॉप पिक्स हैं नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिए हैं, डायरेक्टली जाकर वहां से चेक कर सकते हैं और डायरेक्टली बाय भी कर सकते हैं। ये वाला वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करके जाएगा, शेयर भी कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा, because ऐसे ही काफ़ी सारे वीडियोस काफ़ी ज़्यादा फ्रिक्वेंटली अपने इसी चैनल पर लेकर आता रहता हूँ। तो नेक्स्ट टाइम कोई भी लेटेस्ट वीडियो आएगा तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। आपका कोई और सवाल हो इस वीडियो के बारे में, मेरे चैनल के बारे में, तो नीचे कमेंट में जाकर जरूर बताएगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।